किसी भी फ़िल्म को हिट, सुपरहिट, ब्लॉकबस्टर बनाने के लिए जितना हाथ जनता का होता है, उतना ही हाथ डायरेक्टर का भी होता है। जैसे कि हाल फ़िलहाल में आई अपने ट्रिपल आर तो देखी होगी कि ज़बरदस्त फ़िल्म रही थी। देन उसके बाद के जी चैप्टर टू, जिसने बॉक्स ऑफ़िस ही फाड़ दिए थे। देन उसके बाद विक्रम जैसी बड़ी फ़िल्में जो कि भाई साहब अब तक छाए हुए। तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी आठ पैन इंडिया डायरेक्टरों की जो अपनी फ़िल्मों को कर रहे हैं पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़। अब ये कौन से वो डायरेक्टर होंगी, कौन सी होंगी उनकी ये फ़िल्में, उन सब की बात करेंगे इसी वीडियो में। तो शुरू करने से पहले आपको हर बार की तरह एक छोटा सा ही काम करना होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। तैयार कर दो प्रेस। बात करेंगे फ़र्स्ट डायरेक्टर जो होने वाले मनी रत्नम, जो कि फ़िल्म इंडस्ट्री के वन ऑफ़ द बेस्ट डायरेक्टरों में से एक है, जिन्होंने काफ़ी सारी बेहतरीन फ़िल्में जो कि बॉलीवुड से लेकर साउथ इंडस्ट्री में बनाई है। जैसे कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में आपने देखी होगी दिल से गुरु, जो कि काफ़ी बेहतरीन फ़िल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देन उसके बाद साउथ इंडस्ट्री में हाल फ़िलहाल में काथरू वैली दाई फ़िल्म भी आपने देखी होगी, जिसके लीड रोल में कार्ती और साथ में अदिति हैदरी नज़र आए थे। जी हाँ दोस्तों, तो अब ये पैन इंडिया लेवल पर ले रहे हैं काफ़ी बड़ी एंट्री, जो ले रहे हैं 500 करोड़ की फ़िल्म से। जी हाँ दोस्तों, जिसका नाम होने वाला है पोन्नियिन सेल्वन पार्ट वन, जिसके लीड रोल में आपको चियान विक्रम, कार्ती, जयराम रवि और साथ ही साथ ऐश्वर्या राय बच्चन, त्रिशा जैसे कलाकार नज़र आएँगे। और ये फ़िल्म काफ़ी बड़े लेवल पर बनाई गई है, जिसका टीजर ट्रेलर हाल फ़िलहाल में आ चुका है, जो काफ़ी ज़्यादा लोगों को इंप्रेस भी कर। जी हाँ दोस्तों, तो आपको बता दूं इस फ़िल्म को पैन इंडिया रिलीज़ किया जाएगा, जिसे आप जल्द देख लोगे, यानी कि 30 सितंबर 2022 को ही आने वाली है दोस्तों। अब आते हैं नंबर सात पे, तो नंबर सात पे एटली कुमार। एटली कुमार जो कि तमिल इंडस्ट्री के वन ऑफ़ द बेस्ट डायरेक्टरों में से एक है, जिन्होंने अपनी लाइफ में अभी तक चार फ़िल्में बनाई हैं और चार फ़िल्में ही सुपरहिट और ब्लॉकबस्टर गई हैं। जैसे कि थैलापति सर के साथ उन्होंने बनाई थी थेरी, बिगिल, मार्शल जैसी फ़िल्में। अब वो भी पैन इंडिया लेवल पर मार चुके हैं एंट्री और उनकी आने वाली है काफ़ी बड़ी फ़िल्म जिसका नाम हो रहा वाला है जवान। जी हाँ दोस्तों, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है, जिसके लीड रोल में आपको शाहरुख खान नज़र आने वाले, साथ में नयनतारा और विजय सेतुपति जो इस फ़िल्म के अंदर आपको विलन के किरदार में नज़र आए। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फ़िल्म को लगभग 200 से 250 करोड़ के बजट में बनाया जा रहा है, जिसकी शूटिंग हाल फ़िलहाल में चल रही है और इस फ़िल्म को जो रिलीज़ किया जाना है वो 2 जून 2023 को रिलीज़ किया जाना है। तो कौन कौन जाने वाला है बॉलीवुड वर्सेस साउथ का ये कॉम्बो देखने, क्योंकि एक तरफ़ है शाहरुख खान, दूसरी तरफ़ है विजय सेतुपति। तो भैया बताना कमेंट में ज़रूर।
रेडी।
नंबर छह पर आते हैं लोकेश कनगराज, जिन्होंने हाल फ़िलहाल में विक्रम से धमाका मचाया और मैसी ब्लॉकबस्टर फ़िल्म इन्होंने ये दे डाली है। इससे पहले भी ये मास्टर जैसी ब्लॉकबस्टर फ़िल्म दे चुके हैं, जिसके लिए रोल में आपको थलापति विजय और विजय सेतुपति नज़र आए थे, लेकिन विक्रम ने तो एक अलग ही जलवा बिखेर दिया है पैन इंडिया लेवल पर। जी हाँ दोस्तों, तो अब बात करने वाले लोकेश कनगराज की आने वाली फ़िल्मों के बारे में। तो इनकी जो पहली फ़िल्म होने वाली है वो होने वाली है थलापति सिक्सटी सेवन, जो कि एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होगी, जिसके लीड रोल में आपको थलापति विजय, साथ में संजय दत्त और साथ ही साथ आपको गौतम मेनन भी दिखाई देंगे। संजय दत्त और गौतम मेनन दोनों ही इसमें विलन का रोल निभा रहे हैं और बताया जा रहा है ये फ़िल्म जो होने वाली है वो लोकेश कनगराज के सिनेमेटिक यूनिवर्स का पार्ट होने वाली है, लेकिन ऐसा कुछ भी अभी कंफर्म नहीं है, यानी कि ये फ़िल्म एक अलग ही होने वाली है, लेकिन लास्ट में दिखाया जा सकता है उससे मिलता जुलता कुछ कड़ी इसमें आपको दिखा दी जाए, वरना ये फ़िल्म लोकेश कनगराज के सिनेमेटिक यूनिवर्स से थोड़ा सा अलग होने वाली। तो इस फ़िल्म की जो शूटिंग है वो जल्दी स्टार्ट होने वाली है और इस फ़िल्म को जो रिलीज़ किया जाएगा वो 2023 में ही किया जाएगा, जो आपको 2023 के लास्ट तक देखने को मिल पाएगी। बात करें लोकेश कनगराज की नेक्स्ट अपकमिंग फ़िल्म के बारे में, जो होने वाली है कैथी टू। जी हाँ दोस्तों, कैथी टू जो कि एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है, जो कि सिक्वल होगा कैथी का ही, जो कि 2019 में आई थी और काफ़ी बेहतरीन फ़िल्म रही थी, जिसके लिए रोल में आपको कार्ति नज़र आए थे। तो इस फ़िल्म के अंदर आपको कार्ति के साथ साथ नज़र आएँगे फहाद फासिल, सूर्या और कमल हसन की भी झलक आपको इसमें दिखाई देने वाली है, क्योंकि ये फ़िल्म होने वाली है लोकेश कनगराज के सिनेमेटिक यूनिवर्स का हिस्सा, जो आपको देखने को मिल पाएगी 2024 में दोस्तों। तो इसके लिए तो मुझे काफ़ी ज़्यादा वेट है और किस किस को कमेंट में बता देना मेरे भाइयों। और हाँ काफ़ी सारी फ़िल्म आती हैं जिनकी रिलीज़ डेट अचानक से अनाउंस कर दी जाती है, जिनकी अपडेट मैं आपको नहीं दे पाया था, वो सब आपको जानने हैं फास्ट, काफ़ी ज़्यादा फास्ट। तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर जा सकते हो, जहाँ पर असली रोहित राजपूत के नाम से मेरी आईडी मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जहाँ पर मैं पोस्ट डालता रहता हूँ सारी फ़िल्मों की रिलीज़ डेट के बारे में, आप देख ही सकते हो। जिसको भी जाना है भाई इंस्टाग्राम पर जाके फॉलो कर सकते आते हैं नंबर फाइव पर तो नंबर फाइव पे नेल्सन दिलीप कुमार, जिन्होंने बीस्ट जैसी फ़िल्म से पैन इंडिया लेवल पे एंट्री मारी और वो पैन इंडिया फ़िल्म उन्होंने रिलीज़ कर दी केजीएफ चैप्टर टू के सामने, जहाँ पर लग रहा था ये फ़िल्म कुछ नहीं कर पाएगी, लेकिन इस फ़िल्म ने केजीएफ चैप्टर टू के सामने सौ करोड़ कमा के एक अलग ही कमाल कर दिया। क्यों कमाल कर दिया? क्योंकि भैया केजीएफ के सामने रुकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था, लेकिन इस फ़िल्म ने वो कर दिखाया। तो ये फ़िल्म हाल फ़िलहाल में तो देखो एक तरीके से बॉक्स ऑफ़िस पर एवरेज रही, लेकिन उसके बाद नेल्सन दिलीप कुमार की आ रही है एक और बड़ी फ़िल्म। जी हाँ दोस्तों, जिसका नाम होने वाला है जेलर। जेलर एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है। इसके लीड रोल में आपको नज़र आने वाले हैं सुपरस्टार रजनीकांत और साथ ही साथ आपको शिवा राजकुमार दिखाई देंगे, जहाँ पर आपको शिवा राजकुमार एज ए विलेन के रोल में आपको दिखाई देंगे। दोनों के बीच ज़बरदस्त क्लैश होने वाला है, जिस फ़िल्म के अंदर म्यूज़िक दे रहे हैं अनिरुद्ध, जिन्होंने बीस्ट में दिया था बलम पित्ता पित्ता वाला। जी हाँ दोस्तों, तो इस फ़िल्म को जो रिलीज़ किया जाएगा वो 2023 में किया जाएगा, जो आपको तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम और हिंदी भाषा में भी देखने को मिल जाएगी दोस्तों।
I'm a soldier.
आते नंबर फोर पे तो नंबर फोर पे एस शंकर, जो कि साउथ इंडस्ट्री के one of the talented and best डायरेक्टरों की लिस्ट में आते हैं, जिनकी फ़िल्म आपने देखी होगी रोबोट 2.0 जो कि साउथ इंडस्ट्री की सबसे महँगी फ़िल्म रही और ये फ़िल्म सबसे बेहतरीन फ़िल्म भी रही, जिसने बॉक्स ऑफ़िस पे अपना कलेक्शन यूँ ही पूरा कर लिया। जी हाँ दोस्तों, तो अब बात करने वाले हैं एस शंकर की कौन सी फ़िल्म आ रही है। तो एस शंकर की जो पहली फ़िल्म आने वाली है वो आने वाली है आर सी फिफ्टीन, जिसके लीड रोल में आपको रामचरण कियारा आडवाणी दिखाई देने वाली है और ये फ़िल्म काफ़ी बड़े लेवल पर बनाई जा रही है, जिसका बजट है दो सौ से ढाई सौ करोड़, जिसकी शूटिंग हाल फ़िलहाल में चल रही है। जी हाँ दोस्तों, शूटिंग लगभग साठ परसेंट पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है और ये फ़िल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़ की जाएगी, जो आपको 2023 के मिड तक ही देखने को मिल जाएगी यार। बात करें एस शंकर की नेक्स्ट अपकमिंग फ़िल्म जो होने वाली है इंडियन टू, जो कि political crime action thriller film होने वाली है, जिसके लीड रोल में आपको दिखाई देंगे कमल हसन, साथ में आपको काजल अग्रवाल भी दिखाई देने वाली है। और हाल फ़िलहाल में इस फ़िल्म की जो शूटिंग है वो चल रही है और आज तो ये रुकी गई थी, जी हाँ दोस्तों, आज तो रुक गई है जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन ये फिर से कंटिन्यू हो जाएगी, क्योंकि इस फ़िल्म को जो रिलीज़ किया जाना उसे भी पैन इंडिया लेवल पर ही रिलीज़ किया जाना और ये फ़िल्म भी आपको 2023 के एंड तक देखने को मिल जाएगी, यानी कि ये भी 2023 में ही आ रही है। एस शंकर की दो बड़ी फ़िल्में 2023 में रिलीज़ होने वाली है भाई। आते नंबर थ्री पर तो नंबर थ्री पर सुकुमार। सुकुमार को तो आप सब नहीं जानते तो भैया अब जान लो, क्योंकि आपने पुष्पा तो देखी होगी, पुष्पा झुकेगा नहीं साला। जी हाँ दोस्तों, पुष्पा जिसने हाल फ़िलहाल के अंदर यानी कि 2021 के दिसंबर में हर किसी को श्रीवल्ली के गाने पर नचा दिया और बॉक्स ऑफ़िस पर ये मैसिव ब्लॉकबस्टर रही थी। उसके बाद सुकुमार का नाम काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, क्योंकि उससे पहले भी वो रंगास्थलम जैसी बड़ी फ़िल्म दे चुके हैं, जिसका कॉन्सेप्ट भी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। लेकिन सुकुमार की आने वाली हम फ़िल्मों की बात कर लें तो सुकुमार की आने वाली जो फ़िल्म होने वाली है, वो होने वाली है पुष्पा the rule, यानी कि जिसे आप कह सकते हो पुष्पा टू, जिसे काफ़ी बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है, जिसके अंदर आपको वही कास्ट द्वारा से देखने को मिलने वाली है, यानी कि आपको अल्लू अर्जुन, रश्मिका मंदाना, फहाद फासिल, सुनील, अनुसुईया जैसे कलाकार फिर से दिखाई देने वाले हैं। और इस फ़िल्म को जो बनाया जा रहा है वो काफ़ी बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है, यानी कि 400 करोड़ का बजट इस फ़िल्म का रखा गया है। तो आप समझ सकते हो ये फ़िल्म कलेक्शन कितना करने वाली है। तो इस फ़िल्म को जो रिलीज़ किया जाएगा वो रिलीज़ किया जाएगा 2023 के मिड में ही, जिसे पैन इंडिया लेवल पर वाकई में रिलीज़ किया जाएगा, क्योंकि इस फ़िल्म को आठ से दस भाषाओं में रिलीज़ किया जाना है, यानी कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम तो है, उड़िया, मराठी और साथ में गुजराती और कुछ और भाषा है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि अल्लू अर्जुन की फुल फॉर्म में इस फ़िल्म को लेके। तो भाई ये फ़िल्म मेरे हिसाब से हज़ार करोड़ का क्लब कर लेगी, लेकिन आपके हिसाब से कितना करेगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, जो कि आपको 2023 के मिड में देखने को मिलने वाला। आते नंबर टू पर तो नंबर टू पर प्रशांत नील, जिन्होंने के जी वन के जी टू जैसी massive blockbuster all time blockbuster movie दी, जिसके बाद तो प्रशांत नील की छवि एक हीरो से ज़्यादा हो चुकी है। तो अब बात कर ले प्रशांत नील की आने वाली फ़िल्म के बारे में, जो होने वाली है सलार। सलार एक एक्शन थ्रिलर फ़िल्म होने वाली है, जिसके लीड रोल में आपको प्रभास नज़र आएँगे, साथ में आपको श्रुति हसन, जगपति बाबू और साथ ही साथ तो आपको पृथ्वीराज सुकुमारन भी दिखाई देने वाले हैं। और इस फ़िल्म की जो शूटिंग है वो लगभग सत्तर परसेंट कंप्लीट हो चुकी है, जो हाल फ़िलहाल में रिज्यूम हो गई है, जो कि प्रभास की वेट की वजह से हुई है, लेकिन ये जल्द ही शुरू हो जाएगी, क्योंकि इस फ़िल्म को रिलीज़ किया जाना है दो हज़ार तेईस के मिड में, और ये फ़िल्म भी पैन इंडिया ही फ़िल्म होने वाली है। देन उसके बाद करें प्रशांत नील की आने वाली एक और फ़िल्म जो होने वाली है एन टी आर थर्टी वन, जिसके लीड रोल में आपको जूनियर एनटीआर नज़र आएँगे और इस फ़िल्म का अनाउंसमेंट ऑफिशियली तरीके से हो चुका और ये फ़िल्म 2024 में रिलीज़ होगी, जो कि पैन इंडिया रिलीज़ होगी दोस्तों।
Offer closes soon.
आते नंबर वन पर तो नंबर वन पे एस एस राजामौली, जो कि बाहुबली वन टू हाल फ़िलहाल में ट्रिपल आर जैसी बड़ी बड़ी फ़िल्में बना चुके हैं, जिनकी फ़िल्म देखने का एक्सपीरियंस तो खाली सिनेमा घरों में ही आता है और ये फ़िल्में वाकई में सिनेमा घरों के लिए ही बना जाती हैं, जो हज़ार करोड़ का कलेक्शन यूँ ही पार कर जाती हैं। लेकिन हम बात करें एस एस राजामौली की अपकमिंग फ़िल्म के बारे में, जो होने वाली है एक एक्शन एडवेंचर ड्रामा फ़िल्म, जिस फ़िल्म के लीड रोल में आपको महेश बाबू और आलिया भट्ट नज़र आने वाले हैं और इस फ़िल्म का जो बजट है वो है लगभग 400 से 500 करोड़। हाल फ़िलहाल में रिपोर्ट के अनुसार तो यही रिपोर्ट निकल गई है, जिस फ़िल्म को काफ़ी बड़े लेवल पर बनाया जाएगा और 400-500 करोड़ तो देखो जब इंडिया में खर्च कर चुके हैं राजामौली तो ये 400-500 करोड़ से भी ऊपर जाने वाली है और जब 400-500 करोड़ से ऊपर जाएगी तो कमाएगी भी काफ़ी ज़्यादा। तो ये फ़िल्म जो रिलीज़ की जाएगी वो 2024 से पहले तो रिलीज़ नहीं की जाएगी, क्योंकि इसकी शूटिंग दो तेईस के जनवरी में स्टार्ट होगी दोस्तों। तो बनाने में भी एक डेढ़ साल का वक्त तो लगना ही लगना है दोस्तों। तो भाई कौन कौन इंतजार कर रहा है कौन सी फिल्म का, कमेंट में जरूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइए।